यूँ तो डोमिनोज़ की सारी चीज़ें बच्चों को बहुत पसंद होती हैं, पर उसके जो zingy parcel आते हैं वो बच्चों में बहुत ज़्यादा फेमस है, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैंने सोचा क्यों ना घर पे उसे तैयार किया जाए कुछ इंस्टेंट तरीके से, बट बहुत ज़्यादा टेस्टी और थोड़ा हेल्दी वर्जन उसका। तो फ्रेंड्स, कोई भी रेसिपी हम पहले अपने खुद ट्राई करते हैं और जब पसंद आता है तो ही आपसे शेयर करते हैं। तो इसके लिए बस इतना ही हम कहेंगे कि इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, बहुत ही आसान है ये रेसिपी। क्योंकि मैंने जब बनाया तो बस इसके लिए बार बार डिमांड होने लगी कि इसे कभी लंच में हमें चाहिए तो कभी ब्रेकफास्ट में खाना है, इतना ज़्यादा ये टेस्टी था। तो इसे हेल्दी और भी आप कैसे बना सकते हैं ये आपके ऊपर है। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे paneer के क्यूब्स लिए हैं, छोटे छोटे टुकड़ों में काट के लिया है, और शिमला मिर्च और प्याज के भी छोटे छोटे क्यूब्स ही लिए हैं। तो यहाँ पे आप लाल वाली, पीली वाली शिमला मिर्च ले सकते हैं, और चाहें तो छोटे छोटे capsicum जो है वो महीन काट के ले सकते हैं, कॉर्न डाल सकते हैं, बॉइल्ड कॉर्न। तो यहाँ पे मैंने नमक डाला है, chilli flakes डाली हैं और ये है मिक्स्ड हर्ब डाले हैं। तो यहाँ पे आप अगर ये सारी चीज़ें नहीं है, चाट मसाला के साथ भी आप बनाएंगे सिंपल सी तो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और बच्चे अगर चिली फ्लेक्स पसंद करते हो तो ही डालें यहाँ पे। और ये है mayonnaise, तो mayonnaise मैंने थोड़ा कम डाला है, आप चाहें तो पूरी तरह से ये स्किप कर सकते हैं यहाँ पे इसे। और इसे अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया mayonnaise को। और यहाँ पे थोड़े से मैंने हर्ब्स और डाल दिए थे, और ये डाली है मैंने घर की थोड़ी सी गाढ़ी जमी हुई दही, जो कि ये mayonnaise कम मैंने डाला है तो इसलिए इससे ये अच्छे से मैरिनेट हो जाएगा। और ये थोड़ा सा मैंने यहाँ पे tomato sauce डाल दिया। तो यहाँ पे आप सॉस अपने पसंद से कोई भी ऐड कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। शेजवान सॉस या फिर पास्ता पिज़्ज़ा सॉस आता है वो भी, कोई भी आपको जो पसंद है वो डालें। रेड चिली सॉस भी आप ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे टोटली अप टू you. और ये देखिए, मैंने पैन में थोड़े से ये butter डाले यहाँ पे। तो यहाँ पे फ्लेम को लो रखें, butter जलने ना पाए। और फटाफट से इसमें जो मैरिनेट किया हुआ paneer रखा है उसे डाल दिया मैंने। butter बहुत जल्दी जल जाता है तो इसलिए ध्यान रखें इसको। तुरंत इसमें मैंने paneer को डाल दिया। और ये paneer अब यहाँ पे काफ़ी लिक्विड ही हो जाएगा, इसमें से paneer से जो पानी है वो सारा निकल आएगा। तो हमें उसे ड्राई करना है, paneer को सुखाना है यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं काफ़ी मॉइस्चर इसमें से रिलीज़ हुआ है paneer से तो और सब्जियों से भी, तो उसे भी हमें सुखा लेना है। और दूसरी साइड चलते हैं, इसको अभी ड्राई होने देते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये वाइट ब्रेड लिए हैं, ट्रायंगुलर, ये इस तरह शेप में है ये। तो मेरे पास इस शेप की ब्रेड थी तो इसलिए मैंने इससे बनाई। आपके पास अगर नहीं है तो आप जो चौकोर वाली ब्रेड आती है उसे आप काट सकते हैं। और मैंने इसके साइड्स जो है वो निकाले नहीं हैं, उसके साथ ही बनाया है। अगर आपको थोड़ी भी प्रॉब्लम हो तो उसके साइड्स जो है वो निकाल दें और इस तरह से अपने बेलन से उसे थोड़ा सा फ्लैट कर लें। इससे ब्रेड जो है वो मोड़ने में हमें टूटेगी नहीं, काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगी। तो इस तरह से उसे पतला कर लें बेल के। और इधर paneer जो है वो ड्राई हो गया है हमारा, तो उसे गैस को बंद कर लेते हैं। paneer को थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। तो अभी क्या करते हैं, ये देख सकते हैं बड़े काफ़ी फ्लैट होके बड़ा भी हो गया है और ये पतला हो गया है काफ़ी, जिससे कि ये मोड़ने में टूटेंगे नहीं हमारे ये ब्रेड जो हैं। तो इस पर थोड़ा सा अभी हम mayonnaise लगा लेते हैं। तो यहाँ पे आप इसे स्किप करके आप यहाँ पे butter भी यूज़ कर सकते हैं और या कोई चटनी या सॉस भी आप लगा सकते हैं इस पर, इसके साथ भी लगा सकते हैं और इसको अवॉइड करके इसको स्किप करके भी आप लगा सकते हैं। और अभी paneer वाला मिक्सचर रखा तो थोड़ा ठंडा होने पे ही रखें। और इसमें मैंने ये चीज़ की स्लाइस है उसे रख दिया। तो आप यहाँ पे जो पिज़्ज़ा वाला चीज़ आता है मोज़रेला, उसे भी आप रख सकते हैं। और ऊपर से टूथपिक से इस तरह से इसे सिक्योर कर दिया। तो इस तरह से दूसरा भी हम बनाते हैं। इस पर भी मैंने ये mayonnaise लगाया है। यहाँ पे आप चाहें तो चटनी सॉस के साथ भी लगा सकते हैं या फिर इसे स्किप करके भी लगा सकते हैं। और वही paneer का मिक्सचर रखा और एक एक ये चीज़ स्लाइस की इस तरह से एक एक पीस रख के और ये पार्सल इसके तैयार कर लिए मैंने ब्रेड के पार्सल, और इसे सील कर दिया एक टूथपिक से। इस तरह से सारे अपने तैयार कर लें आप। ये देखें, तो जब कभी बच्चों को भूख लगे तो फटाफट से, या बच्चे डिमांड करें ऑर्डर करने के लिए zingy parcel, तो आप इसे फटाफट से बना के उन्हें आप दे सकते हैं। ये बहुत खुश हो जाएंगे इससे खा के, ये है ही इतना ज़्यादा टेस्टी। तो इसे ट्राई ज़रूर करिए। ऊपर से मैंने ये नीचे पहले butter लगा के मैंने इसे सेकने के लिए रखा है, ऊपर से फिर वापस मैंने हल्के हल्के से butter ही लगाए हैं। ये अंदर तक इतना जूसी, इतना टेस्टी बनता है कि आप बस इसे एक बार ट्राई करके देखिए। तो ये मैंने ऊपर से भी थोड़े थोड़े butter लगा दिए और अभी इसे ढक के मैंने स्लो फ्लेम पे इसे हमें सेक लेना है। तो इस तरह से लगा के मैंने इसे ढक दिया है। बिल्कुल स्लो फ्लेम पे इसे हमें छोड़ देना है 5 से 7 मिनट के लिए। तो आप देख सकते हैं। तो इसे बस एक बार पलटने तक ही ढकना है, दूसरी बार पलटने के बाद हमें ढक के नहीं पकाना है, वरना ये गीले गीले से हो जाएंगे, मॉइस्चर आ जाएगा इस पर। तो ये देखें, इसको हम पलट के भी देखते हैं ये किस तरह से।
और अभी ये टूथपिक हटा देंगे क्योंकि ये अपने शेप को होल्ड कर चुके हैं, तो इसे हटा देते हैं और पलट लेते हैं। तो ये देखिए काफ़ी करारे क्रिस्पी बने हैं ये। तो इस तरह से सारा टूथपिक निकाल के और इसे पलट लेते हैं पार्सल्स को। ये देखें, इस तरह से इसे पलट लेते हैं। कलर बहुत प्यारा आया है। तो इसे अभी खुला ही हमें सेक लेना है 2 से 3 मिनट के लिए। ये देखें, ये अंदर से इतने जूसी और ऊपर से काफ़ी क्रिस्पी होते हैं। ट्राई ज़रूर करिएगा ये। और इस वाइट ब्रेड के अलावा आप इसे चाहें तो और हेल्दी कर सकते हैं। मल्टीग्रेन ब्रेड आते हैं या फिर ब्राउन ब्रेड के साथ तो वो होल व्हीट ब्रेड आता है, तो आप किसी के साथ इसे ट्राई कर सकते हैं, इतने ही टेस्टी लगेंगे सारे ब्रेड के साथ। तो ये देखिए, मैंने इसे टोमेटो सॉस के साथ सर्व किया है। तो रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और इस तरह की और भी मैंने पार्सल्स की रेसिपीज़ पहले भी आपसे शेयर की है, तो जाके एक बार ज़रूर चेक करें और पसंद आने पे उसे भी लाइक करें। मैंने ब्रेड के बचे हुए टुकड़ों से उसके साइड से मैंने एक पिज़्ज़ा बनाया है, वो ज़रूर चेक करिएगा। वो पैन में बनाया है मैंने, और कुल्हड़ पिज़्ज़ा भी मैंने बना के इस पर आप अपलोड किया है चैनल पे, तो उसे भी एक बार ज़रूर चेक करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। आसानी से आप घर में उसे तैयार कर सकेंगे, तो एक बार ज़रूर आप जाके चेक करिएगा। तो फिर मिलते हैं आपसे नई रेसिपी के साथ। देखते रहें Global Desi Rasoi with Shalini. Bye.